तो आज हमारी चर्चा के केंद्र में देश का ही नहीं बल्कि दुनिया का सबसे बड़ा गैर राजनीतिक संगठन अर्थात राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के द्वारा दिया गया विचार रहने वाला है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की तीन दिवसीय बैठक अभी रायपुर में संपन्न हुई। उसमें तमाम आनुषंगिक संगठन के लोग शामिल हुए थे और उस बैठक के जो फैसले थे उनको लेकर मनमोहन वैद्य कल मीडिया से रूबरू हुए थे। तमाम सारी बातें उन्होंने कही, पर उनमें से एक बात जिस पर हम आज बातचीत करना चाहेंगे वो यह है कि उन्होंने चाहा है कि देश के विद्यालयों में हिंदुत्व की शिक्षा पढ़ाई जाए। उनका कहना था कि यूके में, अमेरिका में भी हिंदुत्व की पढ़ाई कराई जा रही है, तो अपने देश में क्यों नहीं। निश्चित रूप से भारत के संदर्भ में संघ के द्वारा दिया गया यह विचार विवाद का विषय तो हो सकता है, पर हम उसे विमर्श का विषय बनाना चाहते हैं। इस पर बात होनी चाहिए। जिस सनातन संस्कृति में ये देश पला बड़ा है, जो हजारों साल की हमारी सभ्यता रही है, उस सभ्यता के अंतर्गत निकले हुए तमाम ज्ञान की बातें हैं, क्या उनसे अपने आने वाली पीढ़ी को रूबरू कराने के संदर्भ में संघ के इस सुझाव को अंगीकार किया जाना चाहिए? क्या वर्तमान में देश की शिक्षा व्यवस्था के अंतर्गत हिंदुत्व जिसे कहा जा रहा है उससे संबंधित शिक्षा नहीं दी जा रही है? इस पर भी बात होनी चाहिए। शिक्षाविद का नज़रिया इस संदर्भ में क्या है, इसे समझने की कोशिश करनी चाहिए। एक तरफ देश में मदरसे निशाने पर हैं, जहां पर इस्लाम की शिक्षा दी जाती है घोषित तौर पर, उसके मुकाबले में अब तमाम सरकारी और गैर सरकारी विद्यालयों में हिंदुत्व की शिक्षा दिए जाने को क्या इस देश का अल्पसंख्यक समुदाय सहर्ष स्वीकार कर लेगा? इस पर भी बात होनी चाहिए। तो निश्चित रूप से विचार है, उस विचार पर विमर्श हो और विमर्श के आधार पर किसी नतीजे पर पहुंचा जाए, यही किसी फैसले की बुनियाद होनी चाहिए। तो इसकी शुरुआत हम करते हैं। विचार संघ ने दिया है, विमर्श अपने कार्यक्रम में हम करेंगे। तो जुड़िएगा मेरे साथ आज रात आठ बजे चर्चा में आईएनएच और जनता टीवी पर इस मुद्दे पर बातचीत के लिए।